नमश्कार दोस्तों सावन माह की पूर्णिमा के दिन रक्षा बंधन मनाया जाता है इस साल रक्षा बंधन का पर्व 19 अगस्त दिन सोमवार को पड़ रहा है इस दिन जहां एक और बहने अपने भाई को राखी बांद कर उसकी लंबी उम्र की प्रातना करती है तो वहीं इस दिन कुछ सरल और अचुक उपाय आजमा कर बहने अपने भाई के जीवन में तरक्षी के मार्ग को खोल देती है चलिए रक्षा बंधन के दिन किये जाने वाले कुछ उपायों के बारे में जानते हैं जिससे बहने अगर करे तो भाई की तरक्षी अवश्य होगी चलिए जानते हैं रक्षा बंधन के दिन बहने रात के समय चंद्रमा की पूजा करते हुए अर्ग दे और अपने भाई का 11 बार नाम को चारित करते हुए तरक्षी की काम ना करे रक्षा बंधन सोमवार को पढ़ रहा है ऐसे में शिवलिंग पर बिलबत्र चढ़ाएं और पीले चंदन से भाई का नाम एक कपड़े पर लिखकर शिवलिंग के सामने रखते रक्षा बंधन के दिन सबसे पहले हनुमान जी को राखी बांध कर फिर उसी राखी को अपने भाई को बांधे इससे भाई की तरक्षी की बाधाएं दूर होंगी रक्षा बंधन के दिन अपने भाई के सिर पर से साथ बार फिटकरी उसार कर चोराहे पर फेकाएं इससे भाई को बुरी नजर उतर जाएगी रक्षा बंधन के दिन भाई पहन साथ में गणेश जी की पूजा करें इससे सफलता के संकट दूर होंगे साथ ही शुवकारे निर्विग्न पूरे होंगे रक्षा बंधन के दिन भाई को मीठा खिलाने से पहले उस मीठे में से एक ठुकड़ा पहले किसी काले कुट्ते को खिलाएं इससे राहु मजबूत होगा रक्षा बंधन के दिन राखी को गंगाजा से सुधगर सबसे पहले अपने इस्ट देव के चर्णों में रखें फिर उस राखी को अपने भाई को पहनाए एक लाल कप्रे में पाच सुपारी रखकर उन्हें अपने भाई का प्रतीक मानिये और अच्छत रोली लगाकर पाचों सुपारी को घर की तिजोरी में रखें रख्षा बंधन के दिन भाई बहन साध में मिट्टी के गणेश जी बना कर उन्हें दूद से इस्नान कराएं और फिर उस दूद वाली मिट्टी को पीपल के पेड में डाल आएं रख्षा बंधन के दिन भाई बहन साध में गंगा इसनान करें और हवन यग्य का आयोजन कर तरक्की के लिए पूजा करें इससे तरक्की के मार्ग खुलेंगे दोस्तों ये थी हमारी जानकारी रक्षा बंधन के दिन बहने अपने भाई के लिए, अपने भाई की तरक्की के लिए अवश्य ही ये उपाय करे आपके भाई की अवश्य सफलता प्राप्त होगी उमीद है आपको हमारी ये दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया हमारे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करे साथ ही कमेंट बॉक्स में अपनी राय भी अवस्य दे आपकी राय हमारी लिए बेहद ही महत्पूर है धन्यमाद